हलो स्टुरेंट्स हमारा चट्टान वाला टॉपिक चल रहा था उस पर हम बात कर रहे हैं आज सेडिमेंटरी रॉक्स अब साधी चट्टान देखिए जब से प्रत्वी की उत्पत्ती हुई है तभी से आपका हमारे जो बहये जो बल है वो आपकी कारी करते रहें अर्था बह दिनूडेशन जिसमें दोनों क्रियाएं सामिल होती हैं अपचै और अपड़न अपचै प्लस अपड़न वो दोनों ही क्रिया हैं सुरू से चल रही है और उससे है चट्टानों का कटाव करके अन इस्तान पर है वो जमता रहता है जिसमें विविन पर रहके चट्टान चून उसमें हमारा जीवास में है अमारे बनस्वती है एक इस्तान पर है वो आपके परत के उपर परत है वो जम जाते हैं पतार अपसाद है सेडिमेंट जमता है और उ हुआ हमारी आगनी चतान बनी और आगनी चतान यहां पर अप्शॉय की गटना हुई अप्श गटना क्या है चतानों के टूट पुटकी गटना है जिसमें बार-बार आपका प्रिमाली जाए जमाव कि आपने इसके जब यहां पर मिट्टी का जमाव हो रहा है तो पेड़ पकते ही उसमें आपके जम रहें उसके साथ है आपके बहुत सारे जीव जन्तों भूबी इसके अफसे से अंदर आपके जमाव होता है और धीरे धीरे यह आपका एक ठोस प्रेलों में परिवर्तित हो जाते हैं उसे ही लिथी सीफिकेशन कहा जाता है सिली भवन कहा जाता है लिथी सीफिकेशन या लिथी फिकेशन क्या कहा जाता है लिथी फिकेशन कि अफसारी चट्टान निर्मान की प्रिक्रिया में जब विविन प्रकार के चट्टान और आपके जीवास और बनस्पति हैं अब परत के उपर परत जम जाती है तता यह ठोस चट्टान के रुप में जम जाती है है उसे यह हम क्या कहते हैं स्लीव हवन या लिथिफिकेशन कहा जाता है अब दूशी चीज आती है यह जो आपकी सेडिमेंटरी रोक्स है हमारी जो क्रस्ट जो या भूप्रस्ट बाला जो भाग है उसके पिछेतर परसेंट बूप्रस्ट कहिए या क्रस्ट कहिए कि 75 परसेंट भाग पर बिस्तिर्थ है लेकिन क्रस्ट के निर्वान में इसका योगदान 5 परसेंट है तो उससे चीज आती है कि यह जो आपका अपसाधी करन की जो प्रिक्रिया है यह कई तरह से होती है उसको चलने से पहले हम थोड़ी से बात कर लेते हैं यहीं से कि इसकी क्या-क्या विशेष्टा होती है तो पहली चीज है विशेष्टा क्या होगी मैं बता है जो निर्वान की परिक्रिया है वही आपकी विशेष्टा है पहली में बताया कि आपका जैसे ही यह मलबा का जवाब होगा तो इसमें परत पाई जाएंगी या नहीं पाई जाएंगी अर्थात इसमें परतें पाई जाती है दूसरा आपका पटे पाई जाएगी अब बताइगा इसमें जब पटे होंगी तो चिद्र होंगी या नहीं होंगी अर्थात इसमें रंद्र पाई जाते हैं रंद्र पाई जाते हैं आइ नेक्स्ट ये मुलाइम होगी या कठोर होगी आपकी क्योंकि इसमें बहुत सारी परते होंगी तो ये आपकी मुलाइम जटा मुलाइम जटा अब नेक्स वताईगा क्या इसमें जीवास्म है वो आपके पाए जाएंगे या नहीं पाए जाएंगे इसमें आपका जीवास्म है पाए जाते हैं जीवास्म पाए जाते हैं नेक्स्ट है इसका अपर्दन बताएगा कम होगा अधिक होगा अपर्दन अधिक होता है जब मुलाइम है तो अपर्दन भी अधिक होगा खनीजों की बात करते हैं तो अब साथी चट्टानों में जो खनीज है वो आपके कौन से पाए जाते हैं इंदन खनीज पाए जाते हैं इंदन खनीज और अधात्विक खनीज भी अधात्विक खनीज पाए जाते हैं अब दूसरी बात करते हैं हम कि इसका निर्मान पद्धिति की आधार पर ये कितने प्रिकार्गी होती है उस पर बात कर लेते हैं लेकिए निर्मान पद्धिति की आधार पर आपका जो अफसादी चाटान है वो कई प्रकार की होती है तो पहली होती है यांत्रिकी के रूप में निर्मित अर्थाथ मेकनिकली और्गनाइज़्ट यांत्रिकी रूप से निर्मित अर्थाथ मेकनिकली अब देखिए मेकनिकली का वहन बताया एक यहां सन हे और यह चटान है और जब दिन में टेंपरेचर अधिक होगा टेंपरेच अदिक होगा लाथ है और को टेंपरेचर कम हुआ तो चटान को होगा अधिक हो इसी तरह से जहां बरफर कारण का आपका अगले सीजन होता है माच्छादन होता है वहाँ पर कोई रंदर के मादम से है जल आपका अंदर के तरफ चला जाता है दिने के समय लेकिन रात के समय है वो जम जाता है और आपको पता होगा जब आपके जल की तुलना में परब कायतन अधिक होता है और जब फेलेगी तो चटाने आपकी क्या होगी टूटेंगी और ये बारवार गटना होगी तो उससे चटानों किसकी क्रिया होगी अपचे की क्रिया होगी जिससे चटान चून है आपके क्या ह होते हैं तूर जाते हैं जिस से हमारा है सेंडी स्टॉन है बालु का इस ती उपड़ है चूना पत्थर है उसका निर्मान होता है कि सूना पत्थर बालू का पत्थर आदी का निर्मान है हमारा हो पाता है दूसरा आता है जैवी ग्रूप से आपका देखे जैवी ग्रूप से आपका और्गनेज या आपका और्गनीकली रूप से आपका इससे तो तरह से बनती है एक बनती है चूना पर दहां गेल्सियस देखे जहाँ पार है कुछ चटान ऐसे होती है जहां पर जल है आपका घूल की रूप में पाय जाता है और चटानों में है आपका बहुत सारे जो पधार्थों में अफसुत रूपता है और उसे चटान है वो आपका अलग हो जाती है जिससे की हमारा जो खनीज है वो है डॉलो माइट दूसरी है इसमें कारवनिक देखिए कारवनिक की हम बात करते हैं जिसमें उसनाजद बनस्पति वाले चेत्रों में यह आपका पाय जाता है और इसमें कारवनिक में जैसे हमारे जितने भी है इंदन खनीज हैं कोईला है पेट्रोलियम है उसका निर्मान आपका होता है अब हम बात करते हैं नेक्स्ट राइसानी ग्रूप से और जो राइसानी ग्रूप से जो हमारी बनती हैं राइसानी ग्रूप से और राइसानी ग्रूप से हम बात कर लें तो आपका जैसे की लाइम स्टोन है उनका निर्मान आपका होता है उसके बाद हम बात करते हैं इसमें जो निर्मान में प्रिक्रिया या निर्मान की प्रिक्रिया में भाग लेने वाले पदार के आदार अगर हम बात करते हैं तो जल की आदार पर इनका निर्मान हो जाता है आपका हवा के आदार पर हो सकता है हिमानी के आदार पर किस-किस के आदार पर आपका होता है तीन आदार पर होता है जल निर्मित दूसरा है वाई निर्मित तीसरा है हिमानी निर्मित जल निर्मित में तीन तरह की होती हैं सरोबर यह एक्योस्टाइन आपकी आपकी अपके रेवरायन नदी निर्मित आपका जील निर्मित आपका दूसरी चीज आती है बाय निर्मित जो हवा है मिट्टी के कण को एक स्थान से दूसरे स्थान पले जाती है उसे लोएस का निर्मान होता है और तीसरा है हिमानी निर्मित जिसमें विविंस प्रकार की कंकड़ पत्थरों का जमाब होता है और जिससे हिमोडों का निर्मान हो अब हम नेक्स्ट बात करेंगे, अगले वीडियो में है, वो हम बात करेंगे, मेटामॉर्फिक अर्थात कायांत्रे चट्टान पर बात करेंगे, धन्यवाद.